जब आप अपना वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपको ये एलॉय एम्बेडिंग के ऑप्शन को टिक से हटा देना है। जब आप वीडियो अपलोड करने जाते हैं तो आपको ये कुछ इस तरीके से दिखता है, लेकिन आपको ये हटा देना है। इससे क्या होगा, जब भी आप अपना वीडियो कहीं फॉरवर्ड करते हैं, जैसे कि आपने अपना वीडियो व्हाट्सएप पे फॉरवर्ड करा, तो जब वो उसको ओपन करते हैं तो एक एरो दिखता है वहाँ पर, उस एरो पे क्लिक करते हैं तो पॉपअप विंडो खुल जाती है, उसमें लाइक और सब्सक्राइब का बटन नहीं दिखता है। इसलिए आप जब भी वीडियो को अपलोड करें तो ये एलॉय एम्बेडिंग के ऑप्शन को बंद कर दें। अब जब भी आपको अपना वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर तीन ऑप्शन आएंगे, तो आपको don't alloy allow remixing, नहीं तो कोई भी आपके वीडियो को अपने वीडियो में मिक्स करके लगा लेगा। फिर आपको यहाँ पर इस हैश की तरह टैग्स लगाने हैं, ज़्यादा ज़्यादा टैग्स लगाइए। अब आपको इसका कैटेगरी का भी ध्यान रखना है कि कौन सी कैटेगरी का ये channel है। जैसे कि आप कार के ऊपर बना रहे हैं, या एजुकेशन है, फिल्म के ऊपर है, गेमिंग के ऊपर है, या फिर म्यूज़िक है, तो जिस भी कैटेगरी का है तो यूट्यूब का जो एनालिटिक्स है वो आपकी इन सब चीज़ों को देख कर के भी वर्क करता है। अब देखिए, इसको कहते हैं थंबनेल। इस थंबनेल का बहुत बड़ा रोल होता है। जब भी आप वीडियो को स्क्रॉल करते हैं तो जितना सुंदर, जितना बढ़िया ये थंबनेल होता है, तभी आपका व्यूअर इस पर आकर के रुकेगा। यहाँ पर आपको टाइटल भी बिल्कुल सही देना है और डिस्क्रिप्शन में भी सही लिखना है। तो देखिए, डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए आपको क्या करना है कि आप गूगल पे टाइप करिए। जैसे मान लीजिए मैंने ये ब्रेड के ऊपर वीडियो बनाया है, तो डिस्क्रिप्शन में जब आप ब्रेड के ऊपर वीडियो बनाएंगे, जब आप टाइप करेंगे गूगल में तो वहाँ पर लिखा आएगा पीपल ऑल्सो आस्क, तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिख देना है या टैग में लगा देना है। अब देखिए, आपको ऑडियंस में ये भी याद रखना है कि ऑडियंस में आपको no it's not made for kids, ये आपको हंड्रेड परसेंट इस, इस तरीके से ही करना है। अगर आप अपना यूट्यूब वीडियो ग्रो करना चाहते हैं, channel ग्रो करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके वीडियो पे बहुत अच्छे लाइक्स आएँ, तो आपको कुछ सेटिंग्स ऐसी करनी है, बड़े ध्यान से रखना है, जैसे कि थंबनेल अच्छा लगना लगाना है। और आपको अगर एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनना है तो आप अपना वीडियो फॉरवर्ड करना बंद कर दीजिए। अगर आपके कंटेंट में जान होगी और अगर आपका कंटेंट बढ़िया होगा तो आपका यूट्यूब पर वीडियो अपने आप ही सर्कुलेट होता रहेगा, नहीं तो दो चार पाँच व्यूज़ आकर के ही आपका वीडियो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। देखिए, अगर आप किसी अपने दोस्त को वीडियो फॉरवर्ड करते हैं तो क्योंकि उसको इसका इंटरेस्ट नहीं है, तो वो क्या होता है कि वो उसको बंद कर देगा और उससे उसकी रेटिंग वीडियो की डाउन हो जाएगी और यूट्यूब फिर उसको आगे ज़्यादा सर्कुलेट नहीं करेगा।
जैसे मान लीजिए कि आपने कोई वीडियो बनाया कि केक कैसे बनता है और उस केक कैसे बनता है कि वो आपने अपने दोस्त को भेज दिया, अब उसको केक बनना तो सीखना नहीं है, तो वो जो आपने अपलोड कराया वीडियो, जिसको केक सीखना होगा वो अपने आप सर्च करेगा। तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो केक बनाना सीखना चाहते हैं। इसी तरीके से कोई भी जो टॉपिक है आप किसी को फॉरवर्ड करेंगे, जब तक आप फॉरवर्ड करना बंद नहीं कर देंगे तब तक आपका यूट्यूब channel ग्रो नहीं होगा। अब आपको क्या करना है कि देखिए, बहुत लोग मेरे को ऐसा बोलते थे कि मिक्स्ड कंटेंट अगर डालोगे तो channel मोनेटाइज नहीं होगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा channel अभी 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 मोनेटाइज हुआ है एक दो दिन पहले, तो मैंने हमेशा मिक्स कंटेंट डाला है, जैसे कभी गेम्स का डाल दिया, कभी खाने का डाल दिया, क्योंकि देखिए एक टॉपिक पे हम ज़रूरी नहीं है कि एक ही टॉपिक पे हम बहुत सारे वीडियोस बना पाएँ। तो मेरे को जहाँ पर भी जो जगह मिली मैंने उसके वीडियोस अपलोड करे। जैसे मैंने होटल के कमरे का कि कैसा होटल है, रिव्यूज़ का, पान का, हर चीज़ का मैंने वीडियो बनाया, फिर भी मेरा channel मोनेटाइज हो गया है। उसमें क्या होता है कि जब आप टैग लगाते हैं तो टैग आपको उसी तरीके का लगाना है, तो उसको देख करके यूट्यूब आपके ऐड उसी पे लगाएगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आप लिखते हैं how to invest, तो उस तरीके का ऐड लगेगा, घूमने का लगाएंगे तो घूमने का ऐड लगेगा। तो अलग-अलग वीडियो पे अलग-अलग तरीके का एडवर्टीज़मेंट यूट्यूब लगा देता है। जब मैंने नया-नया channel बनाया था तो मेरे वीडियोस पे एडवर्टीज़मेंट आते थे, फिर अचानक से एडवर्टीज़मेंट आने बंद हो गए। तो मुझे ऐसे ही लगता था कि मैंने क्योंकि मिक्स वीडियोस पोस्ट करता हूँ तो शायद इस वजह से मेरे channel पर एडवर्टीज़मेंट नहीं आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही मोनेटाइज हुआ तो उसमें सेटिंग्स में जब मैंने सेट सेटिंग्स में गया तो अपने आप ही उसमें एडवर्टीज़मेंट आने शुरू हो गए हैं। एक बहुत बड़ी गलती मैंने करी, आप मत करिएगा। देखिए कॉपीराइट आ जाता है। मैंने एक वीडियो बनाया अपने किसी दोस्त के साथ में, तो उस वीडियो में हम दोनों ही थे, तो मैंने सोचा कॉपीराइट नहीं आएगा क्योंकि जब मैं बोल रहा हूँ और वो अपने channel पे अपलोड करेंगे, मैं अपने पे अपलोड करूँगा। तो सेम वीडियो जब दो channel पे अपलोड हो गया तो मेरे channel पर वो कॉपीराइट दिखाने लगा। अब या तो वो डिलीट करते या मैं डिलीट करता। तो जब मेरा channel मोनेटाइजेशन के लिए चार हज़ार घंटे हो गए और एक हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो गए थे, तो मैंने यही सोचा कि जहाँ जहाँ मेरे वाई टी स्टूडियो में गया, मैं वाई टी स्टूडियो में जा कर के वहाँ पर एक साइन था सी का, तो सी के साइन पे जैसे मैंने क्लिक करा तो जो वीडियोस डबल थे, जो और channel पे भी अपलोडेड थे, तो वो दिखा रहे थे, तो मैंने सबको उनको डिलीट कर दिया। और मैंने ये भी चेक करा कि वो लास्ट 365 डेज़ से पहले के हैं, क्योंकि जो हमारा वॉच टाइम कैलकुलेट होता है वो लास्ट 365 डेज़ का होता है। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, आपको किसी का भी वीडियो कहीं से भी अपलोड नहीं करना है। आप कुछ भी बनाइए, अपना कंटेंट बनाइए, अपनी ही आवाज़ उसके अंदर लगाइए।
देखिए, सभी लोग ज़ीरो से अपना channel स्टार्ट करते हैं। अपने पे भरोसा रखिए, ये फालतू में फॉरवर्ड करना और ये कहना कि आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, या फिर ज़बरदस्ती लोगों से कहना सब्सक्राइब करो सब्सक्राइब करो। दो चार दस पंद्रह बीस लोग अगर सब्सक्राइब कर भी देंगे तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो बड़े यूट्यूबर होते हैं उनके लाखों लाखों सब्सक्राइबर होते हैं। तो इसलिए आपको ये बात समझनी पड़ेगी, दस बीस सब्सक्राइबर होने से कुछ नहीं होता। और अगर आप बार बार सब्सक्रिप्शन के ऊपर ही सोचेंगे, देखिए आप अच्छा वीडियो अपलोड करता करते चले जाइए, जैसा भी आपको लगे, जिस भी टॉपिक पे आपको लगे, लेकिन आप अच्छा वीडियो अपलोड करते चले जाइए तो सब्सक्राइबर अपने आप बढ़ते चले जाएंगे। और फिर एक टाइम के बाद में आप सब्सक्राइबर देखना भी बंद कर देंगे कि कितने मेरे सब्सक्राइबर हो गए हैं। थंबनेल का बहुत बड़ा रोल होता है। जैसे आप वीडियो स्क्रॉल करते हैं तो थंबनेल अच्छा बनाओ। अब देखिए मेरे को ढंग से अभी थंबनेल बनाना नहीं आता है, नहीं तो बहुत लोग कैनवा से बनाते हैं और थोड़ा टाइम का शॉर्टेज भी रहता है। तो मैं क्या करता हूँ, अभी पहले मैं इनशॉट ऐप पे एडिटिंग भी करता था, लेकिन फ़िलहाल अभी मैं डायरेक्ट ऐसे ही वीडियो को जा कर के यूट्यूब पे डायरेक्ट अपलोड कर देता हूँ, एडिटिंग नहीं करता हूँ। लेकिन थंबनेल लगाने के लिए मैं इनशॉट पे जा कर के एडिटिंग करता हूँ, उस पर टाइप करता हूँ अलग अलग तरीके की चीज़ों को, और फिर उसका स्क्रीनशॉट लेकर के फिर उसी का थंबनेल मैं लगा देता हूँ। तो थंबनेल भी मैं अभी ढंग से नहीं लगाता हूँ। देखिए हम स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को सीखते चले जाते हैं। अब जैसे वीडियो के ऊपर वीडियो कैसे लगाना है, जब हमारा मेरा वीडियो लास्ट में एंड होता है, बिल्कुल वीडियो एंड हो जाता है, तो उसके बाद उसके ऊपर एक और वीडियो मेरा ही होना चाहिए, जिससे कस्टमर जो भी व्यूअर है वो दूसरे भी वीडियो पे क्लिक करे। तो अभी तक वो मैं नहीं देख पाया हूँ, लेकिन मैं जल्दी उसको भी सीखूंगा। और ये चीज़ें करते करते आप सब कुछ खुद ही सीख सकते हैं।